तो वहीं यूपी के अमेठी से खबर है, जहाँ गंभीर परिस्थितियों में जामुन के पेड़ से लगभग 45 साल के अधेड़ का शव लटकता मिला। सूचना पर पहुँची पुलिस ने लाश को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। तो वहीं पुलिस जाँच और विधिक कार्रवाई में जुट गई है। बता दें कि यह मामला गौरीगंज कोतवाली क्षेत्र के कस्बा अंतर्गत जीजीआईसी के पीछे का है। अगली खबर उत्तराखंड से है, जहाँ उत्तराखंड में सोमवार सुबह कांग्रेस के दो बड़े चर्चित चेहरे, महिला कांग्रेस की प्रदेश उपाध्यक्ष कमलेश रमन के साथ पार्टी के प्रवक्ता और वरिष्ठ कांग्रेसी नेता राजेंद्र प्रसाद रतूड़ी ने भी कांग्रेस छोड़ने का ऐलान कर दिया। डॉक्टर आरपी रतूड़ी ने सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी देते हुए लिखा कि आज मन अत्यंत आहत है। मैंने अपने जीवन के 45 साल कांग्रेस पार्टी को दिए और अब कांग्रेस के जो हालात हैं वो भविष्य के लिए अच्छे संकेत नहीं है। पार्टी नेतृत्व द्वारा जिस तरह के फैसले लिए जा रहे हैं, पार्टी में जिस तरह की अंतरकलह है, वो सब अत्यंत ही दुखद है। कहा जा रहा है कि दोनों सोमवार को दिल्ली में आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। आगरा के थाना रकाबगंज के बालूगंज क्षेत्र से खबर है, जहाँ स्पेयर पार्ट्स के गोदाम में भीषण आग लग गई। ये स्पेयर पार्ट्स का गोदाम दुली चंद्र का बताया जा रहा। तो वहीं स्थानीय लोगों की मदद से आग बुझाने के प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं आग लगने से क्षेत्र में अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया है। आग की सूचना जैसे ही दमकल विभाग को दी गई, दमकल विभाग की चार गाड़ियाँ मौके पर पहुँची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। बता दें, आग लगने से लाखों रुपए के नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। सिद्धपीठ सुरकंडा माता के दर्शन करने के बाद कार्यकर्ताओं के साथ रोपवे ट्रॉली से वापस आ रहे टिहरी विधायक किशोर उपाध्याय रोप और चक्का स्लिप होने से करीब 25 मिनट तक हवा में लटके रहे। इस दौरान विधायक समेत अन्य लोगों की जान हलक में अटकी रही। टेक्निकल टीम ने किसी तरह खामी को ठीक करते हुए रोपवे शुरू कराया, जिसके बाद विधायक और अन्य लोग सकुशल उतरे। एसडीएम धनोल्टी लक्ष्मी राज चौहान ने ब्रिडकुल को रोपवे की तकनीकी जाँच के लिए पत्र लिखा है। जाँच होने तक रोपवे के संचालन पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी गई है।
जम्मू के भगवती नगर में स्थित यात्री निवास आधार शिविर से अमरनाथ की यात्रा फिर से शुरू हो गई है। शुक्रवार शाम को अमरनाथ गुफा के पास बादल फटने से आई प्राकृतिक आपदा के कारण इस पर अस्थायी रूप से रोक लगाई गई थी। यहां बादल फटने की वजह से आई तबाही में 16 लोगों की मौत हो चुकी है, 40 लापता हैं और करीब 50 घायल हुए हैं। बता दें कि अमरनाथ गुफा के पास 8 जुलाई को बादल फटा था, जिसमें अभी भी 30 से अधिक लोग लापता हैं। अमरनाथ में आई इस आपदा के बावजूद यहां मौजूद तीर्थयात्रियों का उत्साह बिल्कुल भी कम नहीं हुआ। सरकार द्वारा भक्तों के लिए स्थापित आधार शिविरों में ये बम बम बोले के जयकारों के साथ पहुंच रहे हैं। और मेरे साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Aaryaa News. नमस्कार।